नमस्कार, मैं doctor Atul Gupta, senior neurosurgeon, Manipal hospital Ghaziabad. आज मैं आपको एक बहुत इम्पोर्टेंट विषय के बारे में बताना चाहता हूँ। जब से हाईवेज़ बने हैं तब से एक्सीडेंट्स में सिर की चोट का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट होने लगा है। सिर की चोट के मरीज को तुरंत ही अस्पताल में लेकर आना चाहिए, जिससे कि तुरंत ही सारी जांच होके उसका आगे इलाज हो सके। एक्सीडेंट के केस में सिर की चोट में अगर क्लॉट है brain के अंदर तो उसका तुरंत ही ऑपरेशन होना चाहिए, जो कि एक लाइफ सेविंग ऑपरेशन है। अगर इसमें हम देर कर देंगे तो मरीज़ की जान जाने का खतरा होता है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि जैसे ही एक्सीडेंट के केस हो तुरंत अस्पताल में लेके आएँ और हमारे Manipal Hospital में सिर की चोट के सारे इलाज संभव हैं। सभी तरह के ऑपरेशन यहाँ हो सकते हैं। एक बहुत अच्छी आईसीयू केयर है जो सिर की गुम चोटों के इलाज के लिए बहुत अच्छी है। हर एक एक्सीडेंट के केस में ऑपरेशन सिर का नहीं होता है, मेजॉरिटी केस में गुम चोट होती है जो कि दवाओं द्वारा और आईसीयू केयर वेंटिलेटर के साथ दी जाती है, जिससे कि मरीज उससे ठीक हो जाते हैं। एक काम हम लोग और ये करते हैं, जितने मरीज हमारे पास टू व्हीलर एक्सीडेंट्स वाले आते हैं, हम सबसे उनसे पूछते हैं कि आपने हेलमेट पहना था कि नहीं पहना था। करीब 50% केसेस में लोग मना करते हैं कि हमने हेलमेट नहीं पहना था। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि टू व्हीलर्स वाले खुद और पिलियन राइडर दोनों लोग हेलमेट पहने, जिससे कि उनके जीवन की रक्षा हो सके। धन्यवाद।